अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है maqsood और आप देख रहे हैं आपका अपना channel techie help tips. Video start करने से पहले अगर आप मेरे एक नए व्यूअर हैं, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो पॉज करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें मेरे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन अपडेट पाने के लिए सबसे पहले। आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में जो कि Facebook के ब्लॉग पे पोस्ट हुई है और वो न्यूज़ ये है, अब से Facebook क्या है, लोगों के खिलाफ एक्शन लेगा जो भी रिपीटेडली शेयर करेंगे मिस इन्फॉर्मेशन को। मतलब कि अगर कोई पेज, कोई पोस्ट किसी भी अकाउंट से शेयर होता है वो भी गलत और बार-बार मिस इन्फॉर्मेशन को शेयर करेगा तो Facebook उस पर एक्शन ज़रूर लेगा। अब यहाँ पे देख लीजिए आप, सबसे पहले पोस्ट में क्या कहा जा रहा है कि आज से ये लॉन्च कर रहे हैं एक इंटरेक्टिंग जो है कंटेंट है जहाँ पे फैक्ट चेकर जो है वो चेक करेगा किसकी इंफॉर्मेशन की और स्ट्रॉन्ग एक्शन लेगा अगेंस्ट पीपल जो रिपीटेडली शेयर करते हैं मिस इन्फॉर्मेशन को, कहाँ पे, Facebook पे। और उसके साथ साथ जो misleading कंटेंट है किससे रिलेटेड, COVID-19 से रिलेटेड हैं, वैक्सीन से रिलेटेड हैं, climate change से रिलेटेड हैं, इलेक्शन से रिलेटेड हैं, अदर टॉपिक से हैं। मतलब ये कुछ टॉपिक स्पेसिफाई कर दिए गए हैं और कुछ टॉपिक अदर के तौर पर यहाँ पे बता दिया गया है। और यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि जो है हम मेक श्योर करेंगे कि जो पीपल हैं वो मिस इन्फॉर्मेशन को कहाँ पे ऐप पे शेयर बिल्कुल भी ना करें। उसके अलावा यहाँ पे देखेंगे more context for page that repeatedly share false information. यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे दो चीजें दिखाई गई हैं। एक तो ये है कि यहाँ पे हेल्थ लैब वर्ल्ड वाइड एक दिखाया गया है, उसके बाद उस पर एक मैसेज दिखाई पड़ रहा है कि the page has repeatedly share false information और एक छोटा सा लिखा हुआ है इंडिपेंडेंट फैक्ट चेकर जो है इसको चेक कर रही है। दूसरा उसी पोस्ट के बारे में है कि भाई ये रिव्यू पे पोस्ट आपका जा रहा है, आप इसको रिव्यू कर सकते हैं अगर उनको समझ में आएगा। मतलब जो इंडिपेंडेंट फैक्ट चेकर है उसको समझ में आएगा, लगेगा, तभी वो इस रिव्यू इस रिव्यू पे जो है एक्सेप्टेंस देगा, अदरवाइज वो एक्सेप्टेंस नहीं देगा और इसको कर देगा डिक्लाइन और फिर आपकी पोस्ट आगे कंटिन्यू नहीं हो पाएगी। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ये है कि we want to give the people more information before they like page. मतलब यहाँ पे ये है कि जब आप कोई पेज को लाइक कर रहे हैं तो अगर उसमें कोई फॉल्स इंफॉर्मेशन है हम उनको देना चाहते हैं अपने किसको, अपने पीपल को जो भी Facebook पे Facebook इस्तेमाल करते हैं। और यहाँ पे क्या है, जो फैक्ट चेकर है वो रेट करेगा किसको, जो भी आप पोस्ट करते हैं और पॉपअप आएगा जिसमें रहेगा कि ये पेज आप जो लाइक कर रहे हैं यहाँ पे आपको बताया जाएगा कि भैया जो शेयर इंफॉर्मेशन यहाँ पे हो रही है, misleading इंफॉर्मेशन हो रही है या क्या हो रहा है, इससे भी आप अंदाज़ा लगा पाएंगे और आप फॉलो करने में भी आपको काफ़ी आसानी रहेगी। उसके साथ साथ Facebook यहीं पे नहीं थम रहा है, Facebook ये कह रहा है कि जो ये फैक्ट चेकर प्रोग्राम है 2016 में स्टार्ट किया गया था, उसके साथ साथ यहाँ पे क्या है वो स्ट्रॉन्ग एक्शन लेंगे किसके खिलाफ, पेज के खिलाफ ग्रुप्स के खिलाफ और Instagram account and domain sharing misinformation जो है, जो भी इस तरीके के होंगे इनके खिलाफ एक्शन लेंगे अगर वो इस तरीके की गलत हरकतें मिस इन्फॉर्मेशन को शेयर करते हैं। और यहाँ पे फिर ये भी कह रहा है कि इंडिविजुअल पेनल्टीज भी होंगी Facebook अकाउंट के लिए। जो Facebook अकाउंट है, सिंपली Facebook अकाउंट है, अगर वो भी ऐसा करते हैं तो उनके लिए भी इंडिविजुअल पेनल्टीज होंगी। और ये स्टार्ट हो रहा है आठ कब से, आज से, मतलब कि ये स्टार्ट हो गया 26 मई 2021 से। और उसके बाद ये कहा जा रहा है कि ये ऐसा इसलिए किया जा रहा था कि ताकि रिड्यूस हो डिस्ट्रीब्यूशन जो है, जो हम पोस्ट करते हैं, न्यूज़ फीड करते हैं, इंडिविजुअल अकाउंट जो कि रिपीटेडली शेयर हो रहे हैं कंटेंट, और वहां पे जो फैक्ट चेकर पार्टनर है हमारा, इंडिविजुअल पार्टनर है, वो चेक करेगा ताकि ऐसा कम हो और अच्छी से अच्छी इंफॉर्मेशन Facebook पे दिखे। अब यहाँ पे एक चीज़ और कही जा रही है कि जो रीडिज़ाइन हो रहा है, क्या notification when people share fact checked content, यहाँ पे रीडिजाइन किया जा रहा है नोटिफिकेशन को भी, ताकि आपको एक जो है नोटिफिकेशन जो मिले वो अच्छा सा नोटिफिकेशन मिले। जहां पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से दिखाई पड़ रहा है कि जो पोस्ट शेयर की जा रही है उसमें नोटिफिकेशन दिखाई पड़ रहा है। उसके साथ साथ दूसरी तरफ आप देखेंगे इंडिपेंडेंट फैक्ट चेकर जो है, this image is not testing viewer street level but just optional illusion. यहाँ पे आप सी फैक्ट चेक पे आप क्लिक करके चेक भी कर सकते हैं और डिलीट करना चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं, यहाँ पे नीचे दे रहा है। तो ये रही छोटी सी इंफॉर्मेशन, लेकिन काफ़ी कलेक्टिव इंफॉर्मेशन है। और यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि अब छोड़ा नहीं जाएगा उनको, बल्कि उनके खिलाफ एक्शन भी लिया जाएगा, कुछ भी हो सकता है। और फैक्ट चेकर उनको आसानी से चेक करके आपको बताएगा कि भैया ये न्यूज़ कैसी है, रिपीटेडली मिस इन्फॉर्मेशन शेयर हो रही है या क्या हो रहा है, और उनके खिलाफ एक्शन भी लिया जा सकता है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, इसको लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, Facebook पे जो भी लोग हैं उनको बताएं ताकि उनको भी कुछ फायदा हो सके। और मेरे वीडियो को Facebook, व्हाट्सएप, टेलीग्राम हर जगह पे शेयर करना ना भूलें।